हेलो एवरीवन, बिहार शिक्षक बहाली एक मिस्ट्री की तरह है। इसमें कब क्या हो जाए किसी को पता नहीं है और इसमें कई बार ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जो आमतौर पर लोग एक्सपेक्ट नहीं करते हैं। तो आपके सामने अभी एक अधिसूचना है बिहार सरकार की जो कि कल जारी हुई थी और जारी हुई थी फिजिकल एजुकेशन टीचर्स की जो बहाली होनी है उसके संबंध में। अब इसमें जो मेन मुद्दा जो हुआ है जिसको लेकर कि ये वीडियो बन रहा है या जो और जगहों पर चर्चा का विषय बना हुआ है वो ये है कि इसमें जो प्रोविज़न किया गया है मेधा सूची बनाने का, जो फाइनल मेरिट लिस्ट जिसके बेसिस पर सिलेक्शन होना है उसको बनाने का, वो एसटीईटी मार्क्स के बेसिस पर है कि एसटीईटी में किसका कितना नंबर है उसी आधार पर मेधा सूची बनाना है। तो इसमें क्या कुछ लिखा हुआ है इसको एक बार पढ़ेंगे और साथ में इस वीडियो में भी बात करेंगे क्या इससे बाकी सब्जेक्ट्स वालों को कोई मीनिंग निकालना चाहिए, बाकी सब्जेक्ट्स वाले अपने आप को इससे रिलेट कर सकते हैं, क्या सातवें फेज़ की बहाली एसटीईटी के मार्क्स के बेसिस पर होने वाली है। तो वन बाय वन चलते हैं उन तमाम मुद्दों पर। पहले देखते हैं इसमें नोटिस में क्या, ओपनिंग पैराग्राफ में क्या कुछ लिखा हुआ है, उसके बाद फिर आगे चलेंगे, आगे बात करेंगे। ओपनिंग पैराग्राफ अगर आप देखें तो यहाँ पर लिखा हुआ है नियमावली 2020 के प्रारूप में प्रभावी है। अभी जो 2020 में नियमावली आई थी वही अभी इफेक्टिव है, वही एक्टिव है। यह प्रावधान है कि मध्य विद्यालयों में शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक की नियुक्ति की, की जाएगी। उक्त नियमावली में शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक के संबंध में नियुक्ति हेतु नियुक्ति प्राधिकार, अनुशासनिक प्राधिकार, नियुक्ति हेतु अर्हता, सेवा संबंधी शर्तें, स्थानांतरण, अनुशासनिक कार्रवाई एवं अवकाश के प्रावधान किए गए हैं। मतलब नियमावली सिर्फ ये नहीं होती है कि किस तरह से बहाली होगी, ये भी होती है कि एक बार बहाली के बाद आप पर कौन-कौन से रूल एप्लीकेबल होंगे। उसके नीचे लिखा हुआ है इसमें यह भी प्रावधानित है कि अनुदेशकों के पद पर नियुक्ति की प्रक्रिया संबंधित दिशा निर्देश प्रशासनिक विभाग द्वारा अलग से निर्गत किए जाएंगे। इस लाइन को मैं एक बार फिर से पढ़ता हूँ। इसमें यह भी प्रावधानित है कि अनुदेशकों, मतलब ये फिजिकल एजुकेशन टीचर वालों के पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया संबंधित दिशा निर्देश प्रशासनिक विभाग द्वारा अलग से निर्गत किया जाएगा। मतलब फिजिकल एजुकेशन टीचर्स की बहाली कैसे होनी है इसको लेकर के जो प्रशासनिक विभाग है जो एडमिनिस्ट्रेट कर रहा है वो अलग से इसका इंस्ट्रक्शन जारी किया करेगा। और अभी आपके स्क्रीन पर वही अधिसूचना दिख रही है जिसके अंदर यह आदेश जारी किया गया है, ये अधिसूचना जो है वो जारी की गई है। तो अभी तो आपके सामने ये वाली बात तो क्लियर हो गई कि अनुदेशकों की जो बहाली है इसके लिए ये प्रोविज़न था कि इसके लिए अलग से इंस्ट्रक्शन जारी की जाए। अब आगे देखते हैं आगे क्या कुछ लिखा हुआ है। इस नियमावली में निहित प्रावधान के अनुरूप बिहार विद्यालय परीक्षा समिति, राज्य शिक्षा शोध प्रशिक्षण परिषद के संयुक्त तत्वाधान में शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक के पद पर नियुक्ति हेतु योग्यता योग्यता परीक्षा का आयोजन दिसंबर 2019 में किया गया था। इस योग्यता में पैंतीस सौ तेईस, इस योग्यता परीक्षा में पैंतीस सौ तेईस अभ्यर्थी सफल घोषित किए गए।
अब यहाँ पर ये चीज़ बड़ा ध्यान देने वाली है कि जो जो टोटल कैबिनेट से अप्रूव हुआ है सीट 8000 से कुछ ऊपर और नंबर ऑफ कैंडिडेट जो क्वालिफाई किए 3500 से कुछ ऊपर, तो मतलब चाहे बहाली इनकी फिजिकल एजुकेशन टीचर वालों की एकेडमिक्स पे होती है या एसटीईटी मार्क्स के बेसिस पर होती है, 100% कैंडिडेट की जॉब लगनी है, इसमें कोई डाउट नहीं है। और इसमें कोई विवाद भी नहीं होगा, कोई खेमे भी नहीं बटेंगे, कोई दो ग्रुप भी नहीं बटेंगे कि कोई केस कर दे। तो इनकी बहाली मुझे लगता है कि स्मूथली निकल जाए। और जिस तरह से अधिसूचना जारी हुई है उससे ये भी लगता है कि मुमकिन है कि सातवें फेज़ की जो बाकी सब्जेक्ट्स की बहाली है उससे पहले ही इनकी बहाली हो जाए, क्योंकि गवर्नमेंट भी समझ चुकी है कि सातवें फेज़ में इतने कोर्ट केस, इतने सारे लफड़े हो गए हैं कि उसका कोई नियर फ्यूचर में अगर कोई कोर्ट केस का मसला नहीं सुलझा तो मामला बड़ा कॉम्प्लेक्स हो चुका है, उसका कुछ दिखता नहीं है कि वो मामले को कैसे रिजॉल्व किया जाए। और गवर्नमेंट की जो लापरवाहियां हैं वो तो अपनी जगह है ही। तो मुमकिन है कि जो सातवें फेज़ की बहाली है वो बाकी सब्जेक्ट्स की बाद में हो और ये वाली बहाली पहले हो जाए, क्योंकि गवर्नमेंट जिस तरह से नोटिस जारी किया उससे तो यही लगता है। आगे देखिए इसमें लिखा हुआ है कि बच्चों को मुफ्त शिक्षा वगैरह ये सब काम की चीज़ें नहीं चाहिए है, जो अपने काम की चीज़ है उधर की तरफ चलते हैं। आपके स्क्रीन पर अभी देखिए उसी नोटिस का ये अगला पेज है। <clears throat> ये पीडीएफ कल से ही काफ़ी सारे ग्रुप्स में घूम रहा है, तो जो लोग एक्टिव हैं वो लोग ऑलरेडी इससे अवेयर हैं। आगे लिखा हुआ है शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक का पद अंशकालिक है। विद्यालय के प्रधान अध्यापक द्वारा विद्यालय के समय सारणी तैयार करने के क्रम में शारीरिक शिक्षा स्वास्थ्य अनुदेशक के लिए घंटी का निर्माण इस प्रकार से करना होगा कि इन्हें विद्यालय के पूरे अवधि तक विद्यालय में रहने की बाध्यता नहीं हो। मतलब ये जाएंगे, थोड़ी देर सुबह में काम करेंगे और उसके बाद इनका काम खत्म। एक तरह से ये पार्ट टाइम जॉब जैसा है और शायद यही कारण है कि इनकी सैलरी सिर्फ आठ हज़ार रुपये रखी गई है। इनको पूरे दिन वहाँ पर स्कूल में रहने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये सब बातें तो हैं, लेकिन ये सब बातें अपने काम की नहीं है। जो अपने काम की बात है उस तरफ सीधे चलते हैं, जिसकी वजह से ये वीडियो बन रहा है। आपके स्क्रीन पर अभी देखिए, पहले इस पैराग्राफ को एक बार मैं पढ़ता हूँ, फिर इस पर बात करेंगे। यह नियुक्ति मेधा सूची के आधार पर की जाएगी। जी हाँ, मेधा सूची तो हमेशा बनती ही थी। नियम, नियमावली में हमेशा एक प्रोविजन है कि मेधा सूची कैसे बनेगी। संबंधित नियोजन इकाई के सदस्य सचिव के द्वारा मेधा सूची का प्रारूप तैयार किया जाएगा। नियोजन इकाई के जो सचिव होंगे उनके पास ये अथॉरिटी होगी कि वो मेधा सूची तैयार करें। ठीक है, ये गड़बड़ चीज़ है, ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि लोकल लेवल पर जब लोगों के पास कंट्रोल आ जाता है वहीं पर करप्शन शुरू हो जाता है। तो ये एक गड़बड़ है। सेंट्रलाइज जिस तरह साथ में फिर जो संजय कुमार ने पीछे बात किया था वही हो तो बेहतर है, ऑनलाइन हो और ऑनलाइन ही एक लिस्ट बना दी जाए, जिस किसी का भी जॉब हो लेकिन एक लिस्ट बना दी जाए जॉब पाने वालों की, और वो फिर नियोजन इकाइयों को भेज दिया जाए। अभ्यर्थी गण द्वारा योग्यता परीक्षा के प्राप्त, ये वाला पॉइंट ध्यान दीजिए, अभ्यर्थी गण द्वारा योग्यता परीक्षा में प्राप्त प्रतिशत अंक को अवरोही क्रम में रखते हुए मेधा सूची प्रारूप तैयार किया जाएगा। मतलब एस टी मार्क्स का जो परसेंटेज होगा उसके बेसिस पर एक मेरिट लिस्ट बनाया जाएगी। योग्यता परीक्षा में प्राप्त प्रतिशत अंक समान रहने की स्थिति में जिनकी जन्मतिथि पहली होगी उन्हें मेधा सूची में ऊपर रखा जाएगा। अब एस में क्या हुआ है कि अगर आप देखें तो एक ही मार्क्स है, मतलब मान लें कि 105 से 106 के बीच में आप जा रहे हैं, 105.34 है, तो 105.34 ये बहुत सारे लोगों का आ रखा है और वही एक सिंगल मार्क्स है, मतलब 105.34 अगर आपको मिल गया 105 से 106 के बीच में तो आपको 105.84 नहीं मिलेगा, आपको 105.96 नहीं मिलेगा। <clears throat> मतलब दो नंबर्स के बीच में जो डेसिमल का एक नंबर है वो एक फिक्स है और वही बहुत सारे लोगों का आ रखा है। अब ऐसा हुआ है नॉर्मलाइजेशन की वजह से, तो इसलिए आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट है सिलेक्शन में फिजिकल एजुकेशन टीचर वालों के लिए। उसके आगे लिखा हुआ है योग्यता परीक्षा में प्राप्त प्रतिशत अंक समान रहने की स्थिति में, तो हम लोग पढ़ चुके हैं। समान प्रतिशत अंक एवं समान जन्मतिथि के रहने पर अंग्रेजी के शब्दकोश में अनुसार जिस अभ्यर्थी का नाम पहले होगा। चलिए, तो तमाम चीज़ें हैं, आप लोग ओवरऑल समझ गए हैं कि जो मेधा सूची बनाने का जो प्रोविजन किया गया वो एस टी मार्क्स के परसेंटेज के बेसिस पर किया गया है, जो अधिसूचना जारी की गई है उसके अंदर। अब इसमें कुछ चीज़ें हैं जो पहले बात तो जो अनुदेशकों की बहाली थी इसके ओपनिंग पैराग्राफ में ही लिखा हुआ था कि उसके लिए अलग से इंस्ट्रक्शन जारी किया जाएगा, तो वही अलग से इंस्ट्रक्शन जारी हो रहा है। अभी की जो नियमावली इफेक्टिव है उसमें एकेडमिक बेसिस पर प्रावधान है, उसमें तो एस टी मार्क्स को बिल्कुल हटा ही दिया गया। इसके पहले क्या वो बोनस मिलता था, लेकिन जो 2020 में नियमावली आई उसमें एस टी मार्क्स की वैल्यू ही ख़त्म कर दी गई। तो इसको लेकर के पहले भी कई बार वीडियो बन चुका है, लेकिन अभी का जो ये वाला जो नोटिस है, अब देखें इसको बाकी सब्जेक्ट से डायरेक्टली रिलेट करना सही नहीं होगा। उसका रीज़न एक ये है कि ये सिर्फ अनुदेशकों की बहाली के संबंध में इसको निर्गत किया गया है, सिर्फ इस नोटिस को जो निकाला गया है सिर्फ फिजिकल एजुकेशन टीचर्स वालों के लिए। लेकिन इससे एक इशारा ये भी है कि बिहार एजुकेशन डिपार्टमेंट का स्टैंड कैसा है, इससे ये एक बात रिफ्लेक्ट होता है। अगर कल को नियमावली में बदलाव हुआ तो इस बात की पॉसिबिलिटी से इनकार नहीं किया जा सकता है कि कल को अगर नियमावली बदली जाती है फिर से तो उसमें एस टी मार्क्स पे बहाली का प्रोविजन कर दिया जाए, क्योंकि अभी जो कुछ किया गया है उससे तो यही लगता है। बाकी क्या होगा क्या नहीं होगा ये तो आगे आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन ये जो बहाली है, चूंकि ओपनिंग पैराग्राफ में ही लिखा हुआ है कि स्वास्थ्य अनुदेशकों की बहाली के लिए अलग से उसके लिए इंस्ट्रक्शन जारी करेगा प्रशासनिक विभाग, तो ये एक अलग तरह की बहाली है और इसके लिए जो इंस्ट्रक्शन जारी किया गया वो आपके स्क्रीन पर है। बाकी सब्जेक्ट्स वाले इससे अपने आप को रिलेट ना ही करें तो अच्छा है, लेकिन इससे गवर्नमेंट का स्टैंड दिखता है कि अगर कल को गवर्नमेंट ने चेंज किया नियमावली में बाकी सब्जेक्ट्स के लिए तो उसमें क्या आ सकता है वो आप लोग इसके इशारा है।
इसमें कोई डाउट नहीं है। तो इसको बस उसी तरह से लें, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। डायरेक्टली कोई एप्लीकेबल नहीं है, डायरेक्टली अभी ऐसा कोई प्रोविज़न नहीं हो गया कि बाकी सभी सब्जेक्ट्स की बहाली एसटीईटी मार्क्स पे होगी। लेकिन हाँ, अगर बदलाव हुआ नियमावली में तो ऐसा हो सकता है, क्योंकि गवर्नमेंट ने फिजिकल एजुकेशन टीचर में ऐसा कर दिया है। तो अभी के लिए यही चीज़ थी। बाकी आपकी जो भी राय हो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। आ, ये कितना सही है कितना गलत है ये तो अब गवर्नमेंट पर छोड़ते हैं, ये बाकी कैंडिडेट्स पर छोड़ते हैं। लेकिन ये वाला जो प्रोविज़न गवर्नमेंट ने लाया है ये इफेक्टिव होगा फिजिकल एजुकेशन टीचर्स की बहाली पे। बाकी आगे बाकी सब्जेक्ट्स का क्या होगा ये तो आगे आने वाला टाइम ही बताएगा, लेकिन इसके लिए चूंकि अलग से प्रोविज़न था इसलिए गवर्नमेंट ने ये वाला नोटिस जारी कर दिया। बाकी जब कभी भी बहाली होती है तो ये देखना होगा कि चूँकि इनको कंट्रोल मिल रहा है लोकल लेवल पर नियोजन इकाई को, तो क्या इसमें भी कोई धांधली शुरू हो जाती है। हालांकि इसमें धांधली का कोई मतलब है नहीं क्योंकि इसमें कोई कॉम्पिटिशन है नहीं। तो ये भी देखना होगा कि आगे किस तरह से गवर्नमेंट इनको हैंडल करती है। और एक और चीज़ है इसमें ध्यान देने वाली बात कि इसमें गवर्नमेंट फेज़ से अलग होकर के बहाली कर रही है। आमतौर पे अभी तक जो 2012 के बाद जो बहाली हुई है वो फेज़ बाय फेज़ होती आई है, लेकिन ये ऐसा लग रहा है कि फिजिकल एजुकेशन टीचर्स की जो बहाली है वो फेज़ से अलग होकर के हो जाएगी। तो अभी के लिए बस यही सारी चीज़ें थीं। बाकी अगर नियमावली में कल को बदलाव होता है या ऐसा कुछ भी होता है जो बिहार में टीचर रिक्रूटमेंट को असर डाले तो आपको जल्दी से जल्दी अपडेट करने की कोशिश करेंगे। अभी के लिए इतना ही। Thank you.